तो यह है Indian Bikes Driving Daddy जो के copy inspired है GTA 5 से यह game इतनी ज़्यदा popular जो इस game की obviously copies तो बनी होगी और वो सारी की सारी copies हमने try भी कर रखी है बट आज मैं एक AC game try करने वारा हूँ जो के Indian Bikes Driving Daddy की copy नहीं है सीधा GTA 5 की copy है और है copy नहीं inspired रोकी ही बनाई गई है और वो mobile के लिए और काफी ज़्यदा खतर ना के खेली तो मैंने मीनी है मैंने भी सुनाई तो आएए देखते हैं वो आकर game है केसी ओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ ये मेरी गेम और ये इसका करेक्टर है चलो करेक्टर तो मुझे काफी ज़्यादा क्रेजी लगा और इसमें जो पहन रखा है वो और भी ज़्यादा क्रेजी लग रहा है और ये वाला है मेरा रूम और ये इस वाले रूम का बेड रूम जो के मैं रही बेडरूम में एक सिगंड ये केस अप्शन है में इसके बीच में जाता हूँ एक शर्ट वाला उप्शन आया है मैंने क्लिकिया ओहूँ साइड में इतने सारे उप्शन आच चुके हैं जहां से में अपने कोस्ट्यूम्स को चेंज कर सकता हूँ और ये बाई मेरे हेर्स में तो सेम केप ही करने वाला हूँ चलो मैंने सेम केप कर ली और सिर्फ केप नहीं है इतने सारे उप्शन से शर्ट के पैंट्स के और काफी सारे भाई ये तो मुझे बिल्कुल वैसी फील दे रहा है जिसे के जिटीफी के अंदर हम फ्रेंकलीन के किलोट्स को चेंज करते हैं बिल्कुल वैसा ही तीम रखा गया है क्रेजी क्रेजी कोस्ट्यूम्स है और काफी कुछ है बट अभी जो डेफॉल्ट था मैं वहीं रखने वाला हूं क्योंकि वो डेफॉल्ट ही ठीक है अभी के लिए तो मैंने डेफॉल्ट करकी एक्जिट कर लिए और फिर से मैं आज चुको अपनी गेम के अंदर और ये वाला मेरा रूम भई क्या क्रेजी है लाइक भई इतना ज्यादा बड़ा रूम है वेट ये टीवी है और उस पर नो सिगनल है क्या ये टीवी भी चलेगी I think नहीं क् मैं अप्शन तो कोई नहीं आ रहे मैं अपनी मोबाल में देखता हूँ कोई ओपशन है क्या ओव ये टीवी का कोई तो ओप्शन दिख रहा है मैं इस पर क्लिक करता हूँ और नो सिगनल वो भी गायब हो गया वेट वेड ये नीचे क्या रहा रहा है वीडियो यहां से इट लिया है अप्सपलोर करने हैं.. अब बाएर निकल दौओं, इस वड़ाई गेट से इसके निकलना है मैं इस वाले गेट से निकल जाओ कि यह चोटा लग रहा है नहीं नहीं बड़ा और इसकी गेट ओन करने की एनिमेशन्स देखो भई सची में यह वाला गेट ओन और ओन करने में मुझे एक चीज़ फील आ रही है मतलब वो सेम फीलिंग आ रही है मैं जैसी ओन कर रहा हूं देखो हाँ भई जो जो लोग समझ गए है न मुझे भी वो ही लग रहा है जिसे जीटियवी में फ्रेंक्लिन और माइकल गेट ओन करते हैं वेसे ही और रूम से बाइर निकल दी हमें थोड़ा सा एरिया मिला और यहां पर यह किच्छन है जहां पर सारा का सारा हम कुछ भी बना सकते हैं और कुछ भी खा सकते हैं यही परी भाई ये गेम कुछ ज़्याद़ी क्रेजी नहीं और ये अब मैं जीदा बाहर जाता हूँ वेट ये एक और डोरेज के अंदर भी एक है मैं अंदर जाता हूँ ओह वेट यहाँ पर एक गेराज है जिसके अंदर मेरी सिर्फ एक साइकल पढ़ी है और कुछ भी नहीं बढ़ा है और इस वाली साइकल को मैं चला भी सकता हूँ भी किरेज ये साइकल तो ठीक टाक है लेकिन ये जो गेराज है न वो कावी ज़्याद आचा है क्योंकि यहाँ पर हम सारी की सारी कार्स को पाक कर सकते हैं लेकिन वो साइट की बात है मुझे बायर निकलने बायर से दिखने ये गेम लगंके जिर्रिये में बायर आज चूँँऊ और बाहर देखो इस वाली गेम ने किल कर दिया कितने ज्यादा खतर ना गिराफिक्स लग रहे हैं बाहर आने के बात एक से के यहां पर एक महेंदर तर वेट यह अपने आप यह ओन हुआ और अपने आप यह ओन हो गया अच्छा अच्छा मतलब यह गेराज के गेट से जिनके हम पास और जैसे ही दूर जाएंगे तो यह अपने आपी किलोज हो जाएंगे बही क्रेजी चीजे इस सली गेम के अदर अब मैं अपनी महेंदरा थार के पास जाता हूँ और इसको मैं चला के दिकतो यह चलेगी और इस वाली कार के अंदर में बैड चुकाऊ और यह में में इसको चला भी सकता हूँ वो तो ठीक है मैं कार को चला सकता हूँ लेकिन यार यह गिराफिक्स कितने ज्यादा खतरनाग लग रहे हैं और इसके गिरास देखो इसके ट्रीज देखो ठीज थोड़ी सी सस्थी वाली है आई टिंक परफॉर्मंस के लिए लेकिन यह डोग ऑप्शन आ सुइमीं पूल एक बार में सवाल स्वुम्मिटपूल में जाता हूँ आय तेंक इसमें नहीं जाएंगा मैं जाक का हूँ ओव वेट वाजा द EVE команд में टरह नें अभी से एक्ससे अर्जिक्ट कर लेता हूं और मजा तूम लोग ने अभी दक वीडियो को लाइक ही नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया अब ना कहूं इसका मतलब पर ऐसा तोड़ी नहीं कि तुम लोग करोगी नहीं अब बड़ावड से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो वेट यह मैंने रेंडमली फोन के अंदर चीट कोर्स हो ले एप कोन किया और यहां पर इतने सारे चीट कोर्स हैं जिनकी स्टार्टिंग है 201, 301 and 401 तो मैंने 201 डायल किया है और डायल हो रहा है अभी भी एक सेगंड कुछ भी नहीं आया भाई मैंने सही तो टाइप किया इस बार मैंने 201 डायल किया है और यह कोलिंग हो रहा है इस बार भी कुछ नहीं है मैंने यहीं तो डायल किया है जो कि यहां पर है वेट इनके सामने हेश भी है यह भी डायल करना है गया एक बार मैं हेश के साथ भी डाइल कर लेता हूँ टू अंडरेट वन मेने डाइल किया है इस बार और अबे वस्ट चीट कोट ही अपनी फेवरेट इस प्लेहंडर का निकलाया भाई मतलब जो हमारी फेवरेट भाई के इंडियन बाइक्स ड्राइंग देडी के अंदर इसके फर्स्ट चीट कोट पर ही वह ही निकल आई और आइटिंक बिल्कुल सेम है क्योंकि मुझे डिफरेंस तो नजर नहीं आ रहा है और देखते है कौन-कौन सी चीज़े आती है वेटरड मुझे है इस फर्स्ट में डाइल करना है तो अब सेकंड चीट कोट है 202 तो मैंने इसको डाइल कर लिए और इस पर सुपर इस्प्लेंट रहा ही है सेम वह भी इंडियन बाइक्स ड्राइविंग 3D वाली भई मुझे तो दोनों ही अपाचे लग रही थी क्योंकि साइड में बस यह आ रहा है कि चीट कोट एक्टिवेडड कोई भी नाम नहीं आ रहे और यह बुले भई यह तो सारी सारी क्रेजी क्रेजी बाइक्स है मैं सारे चीट कोट ड्राइविंग 3D के अंदर आता है जिर्फ और सिर्फ यहीं आ रहा है कि चीट कोड एक्टिवेटड कोई भी नाम नहीं आ रहा है अब मैंने एक और डायल कर लिए चीट कोड और इस पे आईए I think नहीं जाए इस टू आर लेकिन यार साइड में नाम आना चाहिए था I think यह आगे चल के ठीक हो जाए लोगर तुम लोगों को पता है तो कॉमेंट्स में बता हूँ मैं एक और चीट को डायल करता हूँ और यह मैंने डायल किया है और इस पे भी सेन मैं एक और चीट को डायल कर लिए तो 213 और यह मैंने डायल किया है एक और बाई का गया है लेकिन यह कौन सी है फर्स्ट और ये डायल करती है ये कौन सी है वेगनार जैसी लग रही है बट डिफरेंज है काफी ज़्यदा सुफ्ट या फिर कुछ ऐसी है मैंने एको चीट को अब ही है मैंने क्या डायल करती है और इसमें फोस्ट चुनर आ गई बही मुझे डायल करना था 302 और मैंने डायल कर लिया 305 अब मैंने टू डायल कर लिया और ये डायल करती है अब ये वेगनार वो वेगनार जैसी थी लेकिन ये कुद वेगनार है लेकिन वेड़ वेड़ ये तो डायल कर लिया मुझे तो 300 से स्टार्ट करना है मुझे डायल क लिए इसको और यह डिल करते ही आज चुकि यह बोले रो बोले रो या फिर कोई और है मुझे तो बोले रही लग लिए लेकर तुम लोगों बता है तो कॉमेंट्स में बता हो मैंने एक और चीट को डायल करिया और इस पे तो इसकोर प्यों को तो देखती है हर कोई पेचान दी जा रही है अपने आपी बता नहीं इसको क्या हो गया है लेकिन इसको चुड़ो मैं एक और चीट को डायल करते हूँ और मैंने डायल भी कर दिया है ओ ये कोई से ओ वे भाई ये तो पोर्श है और आइधि नाइन वन वन पोर्श है भाई ये कितनी स्यादा कतरनाग मैं प centrifugASON को डायल कर लेता हूँ एक और मैं डायल कर लिया है और भूश Im मतलब यह मुझे daily reward में मिलेगी मुझे कौन सी कार मिलेगी अभी मैंने एक और cheat code dial कर लिया और इस पे भी कुछ नहीं है मैंने 312 dial कर दिया और यह dial कर दिया एक सेकंड यह तो खुली हुई महेंदरा था रहे कुछ तो आया मुझे तो लोगा हर cheat code पर डेली रिवाड़ी आगा लेकिन एक आई है तो मैंने एक और भी cheat code dial कर दिया और cheat code यहीं पर end आए थे यह ना तो कोई vehicle आ यह ना तो वह वाला option आया डेली रिवाड़ वाला मतलब यहीं तक end अब मैं और देखता हूँ तो आप सारे की सारी cheat code 400 से start तो मैं फार्स cheat code dial करता हूँ 401 तो मैंने डायल कर लिया है 401 और भाई ओटो रिक्षा अब ना प्रोपर इंडियन फील में एक और cheat code dial करता हूँ 402 मैंने 401 dial कर लिया और यह second cheat code और इस पे ट्रेक टैक अब आर यह प्रोपर इंडियन फील सारे की स जो आ रहे हैं 400 पे वो इंडियन फिल वारे हैं वेड मुझे 300 नहीं 400 डायल करना है तो अब मैं डायल करता हूँ 404 और यह मेरे डायल करती आज चुकि एक बस लेकिन यह वाली बस मोटरन बस लग रही है और काफी सारी मोटरन बस तो अब आ भी गई है तो मैं एक और cheat code dial कर तो 406 और यह मेरे डायल करती आवे यह वाली साइकल यह तो प्रोपर इंडियन फिल दे रही है यह वाली साइकल इस्पेशली विलेजीज में होती है मैंने एक और cheat code dial कर दिया और यह डायल करती खतम cheat code तो सारे के सारे खतम हो चीगे और भई कितनी सारी विकल्स को मैंने इस्पोन कर लिया है इतनी सारी बाइक्स इतनी सारी कार इतनी सारी अधर विकल्स लेकिन भई अभी जो on the sport मेरी फेवरेट कार बनी है 911 Porsche वो I think 911 ही है या फिर कोई और है तुम लोग बता देना मुझे तो वहीं लग रही है लेकिन जो भी है मैं इस वाली को लेता हूँ और city को बाहर से explore करता हूँ यह कितनी ज़्यादा खतर ना के ओर राइट मैं इस वाली कार में बेट चुक है अब बस मैं आरा मारा हमसे अपने घर से इस वाली कार को निकालता हूँ लेकिन इस घर का जो को city में और city में देखो भाई cars चल रही है वो भी वेगनार जीसे एंडियन बैक्स ड्राइंग देटी के old versions में चलती थी सिर्फ और सिर्फ वेगनार वे यह side में एक building है जो कि काफी साथ crazy लग रही है लेकिन city में सिर्फ वेगनार नहीं घूम रही है मैंने एक tractor आवे auto अभी city में घूम रहा है सामने की तरफ ट्रेक्टर भी घूम रहा है बस ट्रक्स सभी घूम रहे हैं यह crazy बई NPC साइड में चल रही है और सारी की सारी cars, buses, trucks, auto सभी चल रहे हैं बई यह हुई ना बात traffic पूरी की पूरी घूम रही है सारी की सारी vehicles है और side में यह इतनी सारी trees यहाँ पर कोई park वगे रहे हैं क्या नहीं आई तिंग ऐसे ही हैं लेकिन इसके graphics देखो कितने ज्यादा कतरनाग लग रहे हैं वेट ही मुझे side में एक map का भी option नजर आ रहे हैं मतलब इसमें proper map दिखा रहे हैं मैं क्या इसको on भी कर सकता हूँ वेट मैं side में park करता हूँ भ position नजर आ रही है और मैं map को चोटा बड़ा भी कर सकता हूँ और सारी की सारी locations भी नजर आ रही है और side में सारी की सारी locations भी लिखी हुई है जो कि इस वाले game के map के अधर है village मी है मैं village के अधर जाता हूँ सीधा मुझे village डूंड़ना पड़ेगा यहाँ पर तो मुझे नज चोटा सा route मिल गया है अब बस मैं इसी को भी follow करते जा रहा हूँ और यह crazy चीज़ है जब मैं गाड़ियों को cross कर रहा हूँ ना जैसे real life मैं sound से नहीं देता है ना कि रोज करने को वहीं Sam सुना ही दे रहा है एक बार sound को सुनो चलो मैं मैप को follow करते तो जा रहा हूँ और यह साइड में मुझे क्या दिख रहे है ऐसा कोई रेगिस्तानी एरिया लग रहे है और यहाँ पर कोई रास्ता जा रहा है यहीं जा रहा है के village वाली साइड लेकिन मैप में तो कोई और से दिखा रहा है नहीं यहीं से तो I think न मुझे अलगी साउंड्स चल रहे हैं जैसे रेगिस्तान में चलते हैं वहीं साउंड्स एक जिकिन अब मुझे यहां से ट्रंड करवा रहा है वहां से रास्ते से नहीं ट्रंड करवा रहा है और भाई यहां पर क्या साउंड्स नहीं दे रहे हैं चलने की साउंड्स में बास्ते से आ जाता और भाई यहां पर कार्स डर्स्ट कितनी निकल रही है बिल्कुल रियालिस्टिक फिल और यह यह वाला विलेज साइड में केती वाड़ी भी है इस वाली गेम के अंदर और यह तो यह विलेज भी काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है बड़ यहां पर तुम यह वाली वीडियो देख रहे हैं तो इस वाली चीज को नोट करना प्लीज बागी यह वाला विलेज मुझे काफी ज़्यादा अच्छा लगा और काफी ज़्यादा अच्छी जगए पर बनाए गया है मतलब बिल्कुल हर जिदे को ऐसी फील आ रहा है जैसे कि यह व ग्राफिक्स का बगी अभी मैं सीधा जाता हूं एरपॉर्ट पर ओके तुम्हें इमनी फैवरेट पॉर्शे को बगाते हुए लेकिया है और यह आज चुका है भाईवे अब मुझे सीधा जाना है यह हाईवे भी देखो तो कितना ज्यादा खतरनाक लग रहा है यहां पर रहा है चल रहा है ट्रक्स भी चल रहा है और यहां पर तीन बड़े टैंट टाइप लगे हुए और इनके अंदर कोई एरोपलेन वगे रहे ग्या पर इसका मलब कुछ ना कुछ तो होगा मैं देखता हूं नहीं यह वाला तो काली है और सामने वाला भी काली है एस साइड वाल में होगा I think मैं देख लेता हूँ इस वाले लास्ट में और इसके अंदर भी कोई एरोपलेन नहीं है भाई ये के जा एरोपोड यहां पर कुछ है ही नहीं लेकिन I think future में आ जाएंगे अब मैं फिर से अपना मेप उपन करता हूँ और देखता हूँ कोई और जगे जांपर मैं जा सकता हूँ देखता हूँ यहाँ यहाँ पर mabe में मुझे अपि तो कुछ नज़र न की आ रहा और videos है एक शोरूम है और एक वी कल कस्टम है मैं पहले शोरूम पे जाता हूँ फिर वीकल कस्टम पे जाऊँगा चलो मैंने शोरूम को सिलेक्ट कर लिया है अब फिर से मैं अपनी फेवरेट पोर्श को निकालता हूँ और सीधा जाता हूँ शोरूम पे और एक सिगेंट तुम लोग ने अभी तक वीडियो को लाइक ही नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया नहीं किया तो कर दो सारे के सारे थेंक्यू अब बस मैं हाइवे पे फुल स्पीड पे अपनी 911 पोर्श को लेके जाता हूँ सीधा पहुंचता हूँ शोरूम पे और शोरूम आइटिंक सिटी के बीच में ही होगा तो मुझे फिर से सिटी के बीच में ही जाना पड़ेगा बड़ मैं तो मेप कोई फॉलो करता हूँ फिर जहां भी लेके जाए बात तो सही है और राइट तो इतना ज्यादा हाई वे पे चलने के बाद जाके मुझे सिटी नजर आई है अभी भी शोरूम नहीं आया है जिर्फ अभी तक सिटी नजर आई है अभी मुझे और भी ज़्यादा आगे जाना है शोरूम तक पहुंचने के लिए आइटिंग मैं पहुंचने है रहा हूँ बस तोड़ा सी आगे क्योंकि साइड वाला मैं मुझे सब को दिखा रहा है कि कौन सी जीज कहां पर है और बस मैं शोरूम पर पहुंच गया पहुंच गया और ये रहा वो शोरूम शोरूम सिंपल है इतना ज़्यदा लग्जरी नहीं रखा गया है लेकिन काफी ज़्यदा अच्छा लग रहा है सिंपल पे भी चलो मैंने अपनी कार से एक्जिट कर लिया है अब मैं जाता हूँ शोरूम के अंदर और देखते हैं कुछ कार वगिरा हम बाइक कर सकते हैं या फिर ऐसे ही पड़े हैं होऔ के तो इसने गेट ओपिन कर लिया और गेट ऑपिन करना तो क्रेजी यहां?" यहां पर तो कोई ही नहीं?" यह क्या है शोरूम के अंदर कोई ही नहींग अब मैं बाइक एक एसे कर јंद कार हैं आ यहां फिर भाइक भी पीछे हमें जाता हूँ और क्या मैं ड्राइब कर सकता हूँ नहीं option तो नहीं आ रहा मतलब drive नहीं कि इस side से दिखता हूँ शाय से side से option आ जा नहीं side से भी नहीं आ रहा मतलब I think ऐसे ही पड़े हुए सिर्फ showroom के अंदर वेड यहां पर purchase का option नहीं आया है मतलब सारी के सारी यहीं से purchase हों की और यह क्या है यह कहीं तो arrows जा रही है I think मुझे इनको follow करना है मैं इनके पीछे follow करते करते जा रहा हूँ और यह showroom के इस side पे पीछे जा रहे हैं लेकिन यह मुझे showroom के पीछे लेके क्यों जा रहे हैं लेके जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ नोगा मैं जा रहा हूं जा रहा हूं और मैं पीछे आ गया और वे यहांबर मेरी बाइक पड़ई हुई और लोग कड़े हुए सेलिब्रेशन के लिए बही इन लोग ने तो proper मेरी celebration किये बाइक के delivery की यार ये कितनी ज्यादा कत्रना गेमें इतने सारे features है है वो भी starting में ही इतने सारे लोग बाइक की celebration के लिए कड़े हुए थे और मैं जैसे ही पहुचाए इन लोग ने proper celebrate किया यह होती है चीजे कब हैंगी ऐसी चीजे इंडियन बायगs ड्राइवंग देडी के अंदर और इस शौरूम एंडियन बायगs ड्राइवंग देडी के शौरूम में 19-20 का यह तो फरक है ये एक पार्क के मैं पार्क में जाउं गया यहीं ठीक रहे है आपक को सिलेक्ट करता हूँ और सीधा जिता हूँ पार्क में विट इससे पहले तो वीकल कर्स्टम में't फारण पर जाता हूँ फूर यहाँ पर पहुंच की फिर पार्क में चली जाएंगे ऐसा ठीक है अब मैं फेवरेट पॉर्ष को निकालता हूँ और सीधा आजाता हूँ वीकल कस्टम पे लेट्स गो मैं अपनी फेवरेट पॉर्ष में बेट चको और अब जैसे मुझे मेप दिखा रहा है बस उसी काई फॉलो करना है और मैं वहाँ तक पहुंच जाओंगा वहाँ के तुम्हें इतनी जल्दी पहुंच भी गया इतना से दूर नहीं था और आइधिंग यहीं वाला है और येस यहीं है क्या मैं इस वाले गेट के अंदर जा भी सकता हूँ मैं तोड़ा सा अपनी कार को आगे करता हूँ आधिंग ओपन हो जागा और येस ओपन हो भ लेकी रखता हूँ और इतने सारे ओप्शन से तो मैं सारे के सारे ओप्शन को देखता हूँ और अपनी वीकल को कस्टम करता हूँ यह यह क्या बोल दिया लेकिन उसको चोड़ो मैं अपनी सारे के सारे इन ओप्शन को यूज करके एक खतरनाक अपनी पॉर्शे को बना दे जल्दी जल्दी बस मुझे कुछ ना कुछ यूनीक करना है तो मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ तो मैंने पूरी की पूरी पोर्श को बना दिया और भाई आप तुम इसको देखो भाई लिटरली मैं क्या क्रेजी कर दिये मैंने मुझे कुछ यूनीक बनाना था और ये बना दिया लाइक सीरियसली भाई खतरनाक तो लग रही है और इसका मैंने सिमोग भी पूरा का पूरा बिलू कर दिया है और अब मैंने पार्क को भी सेलेक्ट कर लिया तो अब मैं अपनी स्वाली पोर्श को लेके जाता हूँ सीधा पार्क पे बढ़ भाई जो भी को चल तो काभी सेला किरेजी रही है यार ये क्या हो गई ये इतनी जदा कतरनाक सूपर कार और मैंने कुछ इसको ऐसा कर दिया है लेकिन ठीक है अब मैं जल्दी से बस पहुंचता हूँ पार्क पे अब मैं केस बुहस पहुंच जोगा इस वाली कार को लेके लेकर लेकिन जो भी हो मुجझे तो इसी को लेकर जाना है वहां पर बट जो भी हो मेरी फैवरेट है और अच्छी भी लग रही है तुम लोगों को भी लग रही है तो कॉमेंट्स में बताओ मैं सीधा पार्क पे जाता हूँ ओखो के तो थोड़ा से चलने के बाद आज चुकी है ये वाली पार्क और ये ये ही पार्क है यहाँ पर इतने सारी ट्रीज लगी हुए बेंच लगी है और यहाँ पर इसके गिराफिक्स क्या लग रहे है और ब्रेक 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 बस यही इस पार्ग का सेंटर है I think क्योंके मुझे यही नज़र आ रहे और चारों तरफ से रास्ते भी आ रहे पार्ग ठीक ठाग है इतनी ज्यद्धा अच्छी नहीं है लेकिन तीक है पार्ग ऐसी होनी कारे लिए और यह मेरी कागो क्या होगा पूरी की पूरी होटी हुच और तोमें एक已经 कर लें तो और हाँ एक और चीज मेंने यहां फिर किन और यूंचे गालों चैनों तो और यह शय को कोई नज़ advice बाहर निकल दिया और मैं चला पा रहा हुआ भाही क्या crazy इं है मैं और अब अभी तक कुछ नहीं किया तो वो तुम लोग कॉमेंट्स में बता देना जो जो नहीं किया है अभी तक मुझे लग तो रहा है कुछ चीज़े हैं जो मैंने मिस्स कर दिया अभी तक वो ट्राय नहीं किया है लेकिन मुझे याद नहीं आ रहे कि क्या क्या है और मेप में तो वेज़े भी कुछ नहीं बचाए सारी की सारी जो जो चीज़े थी वो सब भी मैंने गूम लिये और सारी की सारी इंजोई भी कर लिये बसाए दिए यही था और कुछ चीज़े रे चुके तो वो तुम लोग मुझे कॉमेंट्स में बता देना बागी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर फर्स टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना तब तक के लिए बाई बाई टेक कियर